mucain gel syrup एक anesthetic और antacid मेडिसिन है। anesthetic का मतलब है ये syrup सुन्न कर देती है, जिससे दर्द का एहसास नहीं होता है, और antacid का मतलब है एसिड को कम करती है। इस वीडियो में आप mucain gel mint flavour syrup के उपयोग, डोज, ये दवाई कैसे काम करती है और इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानेंगे। इसलिए दवाई की पूरी और सही जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Mucain gel syrup mint flavour में आती है और इस syrup में मेनली तीन दवाइयों का कॉम्बिनेशन आता है, ऑक्सेटाकेन, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, जिसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहा जाता है। ऑक्सेटाकेन एक लोकल anesthetic की तरह काम करता है, जो पेट में अल्सर और एसिडिक इंजरी के कारण होने वाले दर्द में जल्दी राहत पहुंचाता है। एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया antacid है, जो पेट में एक्स्ट्रा एसिड को न्यूट्रलाइज करके इनएक्टिव करते हैं। अब बात करते हैं इस syrup का उपयोग कब कब किया जाता है। हमारे पेट में खाने को पचाने के लिए एसिड सीक्रेट होता है, लेकिन जब ये एसिड ज़्यादा बनने लगता है तो acidity हो जाती है। ज़्यादा एसिड के कारण pet me ghav होने लगते हैं, जिनको स्टमक अल्सर कहा जाता है। घाव होने के कारण पेट में हल्का हल्का दर्द होने लगता है, सीने में जलन, खट्टी डकारें और इरिटेशन होने लगती है। इन सभी प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए डॉक्टर इस syrup को लेने की एडवाइस देते हैं। डोज़ की बात करें तो इस syrup को पाँच से दस एम एल तक दिन में चार बार खाली पेट ले सकते हैं। और साथ में ये ज़रूर ध्यान रखना है कि खाना खाने के कम से कम पंद्रह मिनट पहले mucain gel syrup को लें और इसको पानी में मिलाकर या फिर पानी के साथ में बिल्कुल नहीं लें। आपको ज़रूरत है तो बिल्कुल एक घूंट जितना आप पानी पी सकते हैं, इससे ज़्यादा पानी इसके साथ में नहीं पिएं। mucain gel के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, जैसे कब्ज हो सकती है, दस्त हो सकते हैं या फिर एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है। इसलिए अगर आपको ये साइड इफ़ेक्ट्स बने रहते हैं या फिर लक्षण ज़्यादा आने लगते हैं, लक्षण बिगड़ने लगते हैं, तो डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक करें और स्वास्थ्य और दवाइयों से संबंधित वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।